जो लोग करेले की सब्ज़ी या भरवा करेले नहीं खाते हैं, करेले देखते ही दूर भाग जाते हैं, वो लोग आज की रेसिपी देखने के बाद में ना करेले खाएँगे उंगलियाँ चाट चाट के और जब भी करेले आएँगे घर में बड़ी खुशी से बनवाएँगे। चलिए आज बनाते हैं मेरे स्टाइल में सुपर डिलीशियस स्टफ्ड करेले, भरवा करेले। तो यहाँ पर देखिए तकरीबन मैंने एक किलो करेले लिए हुए हैं, इनमें से कुछ करेले पके भी निकल सकते हैं। तो जो करेले पके निकलेंगे उनको मैं हटा दूँगी क्योंकि पके हुए करेले हैं वो अच्छे नहीं बनते हैं, बहुत हार्ड हो जाते हैं। साथ ही साथ जो उनके बीजे होते हैं ना, बीज होते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं। यहाँ पर ये जो छिलनी है ना, इसकी हेल्प से इनका करेलों का जो छिलका है, इनको थोड़ा सा हल्का करके ही रिमूव करेंगे, मतलब पूरी तरह से छिलका रिमूव नहीं करेंगे। ये देखिए, और यहाँ पर देखिए सारे करेले मैंने पील कर लिए हैं और यहाँ पर इनमें मैं इस तरह से एक तरफ को कट लगा दूँगी। कट ऐसे लगाना है कि करेले के दोनों सिरे आपस में जुड़े रहें ताकि ये अच्छे से इनकी स्टफिंग हो सके। ये देखिए, करेले सब लोग अपने अपने तरीके से बनाते हैं, पर मैं कैसे बनाती हूँ आज की रेसिपी देखने के बाद में आप लोगों को अगर ये करेले की रेसिपी पसंद आए ना तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत ही टेस्टी करेले बनते हैं। यहाँ पर देखिए करेले अच्छे से पील हो चुके हैं, इनमें मैंने कट लगा दिया है। अब इसमें क्या करना है, ये जो नमक है ना, नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने के बाद में इनको अच्छे से करेलों में कोट कर लेंगे, मतलब लगा लेंगे, ताकि करेले का जो कड़वापन है वो निकल जाए, वो ख़त्म हो जाए। एक घंटे के लिए मैंने इनको लगा के रख दिया था। चलिए अब एक घंटे हो चुके हैं, थोड़ा सा ज़्यादा भी हो गया होगा पर कोई बात नहीं, अच्छे से करेले का कड़वापन निकल गया है। यहाँ पर मैंने एक किलो करेलों के लिए ली है इतनी सारी प्याज। प्याज है, कुछ कलियाँ लहसुन की हैं। मैं करेले में लहसुन ऐड करती हूँ, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अगर आप लोगों ने इस तरह से नहीं बनाया है तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, गारंटी है कि आप लोगों को बहुत ही पसंद आएंगे। कढ़ाई मैंने गर्म होने के लिए रख दी थी और हाँ, जब भी करेले बनाए ना तो हमेशा लोहे की कढ़ाई में ही बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। ये करेले जितने हेल्दी होते हैं ना, लोहे की कढ़ाई में बनने के बाद में हमारी बॉडी को भरपूर मात्रा में आयरन मिल जाता है। तो चलिए यहाँ पर देखिए मैंने बहुत ही थोड़ा सा ऑयल लिया है और इतने से ही ऑयल में मैं ये सारे करेले अच्छे से फ्राई करूँगी। मैं जब भी करेले बनाती हूँ तो हमेशा करेलों को पहले अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। फ्राई करने से क्या होता है ना, करेले बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं। कुछ लोग इनको हल्का सा बॉईल कर लेते हैं, पर मैं बॉईल करके नहीं बनाती हूँ।
मैं इस तरह से बनाती हूँ और मैं जब भी करेले बनाती हूँ ना तो मेरे घर में, मेरी ससुराल में या मेरे मैके में सभी लोगों को बहुत ही पसंद आते हैं। करेलों को अच्छे से फ्राई होने के लिए रख दिया है और इसमें मैंने एक प्लेट रख दी है, ढक्कन रख दिया है और गैस की फ्लेम को हाई कर दिया है ताकि ये जो करेले हैं ना, धीमी आंच में अगर इनको फ्राई करेंगे तो ये मुलायम हो जाएंगे। हमें इन्हें मुलायम नहीं होने देना है, हमें इन्हें थोड़ा सा कड़क ही रखना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने हाई फ्लेम में ही करेलों को थोड़ी देर ढक कर और थोड़ी देर खुले में अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो अब आप देख सकते हैं करेले बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इनको निकाल लेते हैं और करेलों को ठंडा होने देते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। जब तक करेले अच्छे से फ्राई हो रहे हैं ना, तब तक यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा कढ़ाई में बिल्कुल थोड़ा सा ही ऑयल और ऐड कर दूँगी। मतलब जितने सारे मतलब करेलों में मुझे ऑयल ऐड करना था उतना ऑयल मैंने थोड़ा थोड़ा करके लिया हुआ है। ऑयल गर्म हो गया है। सबसे पहले मैंने इसमें जीरा ऐड किया है, इसके बाद ढेर सारा सौंफ और अब इसमें साबुत धनिया ऐड कर दूँगी। बहुत ही बढ़िया मसाला बनकर तैयार होगा। और जब मैं ये मसाला बना रही थी, करेले बना रही थी, पूरे घर में करेलों की खुशबू फैली हुई। अब इसमें ऐड कर देंगे लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर कलौंजी ऐड कर दिया है और इनको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, भून लेंगे। इसके बाद में एक प्लेट भरकर यहाँ पर मैंने रफली चॉप कर ली थी प्याज, इसको ऐड कर दिया है। बहुत ही कम ऑयल में प्याज को फ्राई करना है, ज़्यादा ऑयल में नहीं करना है, क्योंकि कोशिश यही कीजिएगा कि जितना कम ऑयल यूज़ हो सकता है उतना कम ऑयल यूज़ कीजिए। यहाँ पर देखिए करेलों में भाई खट्टापन तो चाहिए, तो खट्टेपन के लिए मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ अमिया ली हुई है कच्ची आम। इसको भी प्याज के साथ में कट करके ऐड कर लेंगे और इनको भी थोड़ी देर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज को पूरी तरह से सौटे नहीं होने देना है, वरना ये जो इसका मसाला है ना वो अच्छा नहीं बनेगा। बस यहाँ पर हमको मसालों को थोड़ा सा भून लेना है ताकि इनमें एक सोंधापन आ जाए और जो हमारे करेले हैं ना बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हों। मसाला अच्छे से भुन गया है। चलिए इनको एक निका प्लेट में निकाल लेते हैं और इनको भी ठंडा होने देते हैं। तो ये लीजिए करेले का जो मसाला हमें बनाना है ना उसकी आधी तो तैयारी हो गई है, बची हुई आधी तैयारी अब करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मसाला अच्छे से, सॉरी प्याज वगैरह अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसको ले लेंगे मिक्सी ग्राइंडर जार में और उसके बाद इसमें मैंने थोड़ा सा गुड़ ऐड किया हुआ है। जी हाँ, गुड़। गुड़ ऐड करने से क्या होता है ना, करेले का जो टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आप लोगों ने ऐसे ट्राई नहीं किया है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये लीजिए मसाला भी ग्राइंड हो गया है। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं बेसिक मसाले।
हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर। मसालों की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा क्योंकि करेले क्वांटिटी में थोड़े ज़्यादा हैं। धनिया पाउडर और साथ में गरम मसाला भी ऐड कर दिया है। तो चलिए इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और हाँ, नमक ऐड ज़रूर कीजिएगा भाई, बिना नमक के तो स्वाद ही नहीं आएगा। लीजिए नमक भी ऐड कर दिया है करेले की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चलिए अब करते हैं स्टफिंग। तो ये लीजिए करेले भी अच्छे से ठंडे हो गए हैं और ये देखिए इनमें अच्छे से स्टफिंग फिल करेंगे बहुत ही अच्छे से। कुछ करेलों के बीज जो हार्ड थे उनको मैंने रिमूव कर दिया था, हटा दिया था, और जिन करेलों में बीजे सॉफ्ट थे उनको मैंने नहीं हटाया है, उनको रहने दिया है, क्योंकि भाई मुझे तो करेलों के साथ साथ करेले के बीजे भी बहुत ज़्यादा पसंद हैं। देखिए कितने अच्छे से भर भर के स्टफिंग इसमें मैंने की हुई है। अच्छे से स्टफिंग भरनी है और थोड़ी सी स्टफिंग बच गई है जिसका अभी आगे हम यूज़ करेंगे। तो ये देखिए ये करेले अच्छे से मैंने इनमें स्टफिंग कर दी है। और अब कढ़ाई में यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऑयल और ऐड कर दिया था, ये देखिए, और मैंने तीन बार में ही बहुत थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लिया है। पहले मैंने दो बार में थोड़ा ही बहुत ही कम ऑयल लिया है और अभी मैंने इतना ऑयल लिया है कि करेले हमारे अच्छे से बन जाएं। चलिए अच्छे से इनको एक एक करके अच्छे से सेट कर देते हैं कढ़ाई में। जब भी आप करेले बनाएं तो हमेशा लोहे की ही कढ़ाई में बनाएं। लोहे की कढ़ाई में कोई भी सब्ज़ी हो, कोई भी खाना हो, रेसिपी हो, बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हो। साथ ही साथ हमारी बॉडी को भरपूर मात्रा में आयरन मिलता है। सारे करेले रख दिए हैं। उसके बाद में जो स्टफिंग मतलब जो मसाला बचा हुआ था उनको भी करेले के ऊपर इस तरह से मैंने रख दिया है और इनको ढक कर धीमी आंच में कुक होने देंगे। करीबन पाँच मिनट बाद मैंने चेक किया है ना, तो करेले नीचे से अच्छे से हो गए हैं एक तरफ से, तो इनको इस तरह से पलट लेंगे। देखिए करेले बनाने में थोड़ी सी मेहनत तो बन लगती ही है, लेकिन करेले बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। इनको आप जितना आराम से और धीरे से बनाएंगे ना, उतना ही ये स्वादिष्ट बनेंगे। तो देखिए एक एक करके सारे करेले अच्छे से पलट लेंगे ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छे से कुक हो जाएं। और जैसे जैसे ये कुक होते जाएंगे ना, जो ये स्टफिंग, जो ये मसाला है ना, ये भी अच्छे से भुनता जाएगा और कढ़ाई से देखिए कम होता जा रहा है मसाला।
इनको बीच बीच में अच्छे से चलाते रहना है। जैसे जैसे करेले और स्टफिंग अच्छे से बनती जाएगी ना, वैसे वैसे जितना भी ये ऑयल है ना अच्छे से देखिए ख़त्म होता जा रहा है। सारा ऑयल अच्छे से करेलों ने पी लिया है, मतलब जितनी ज़रूरत थी मसालों ने तेल सोख लिया है। और अभी आप देखिएगा बिल्कुल भी एक्स्ट्रा तेल नहीं रहेगा, क्योंकि मैंने पूरी कोशिश की है जितना कम से कम तेल यूज़ कर सकती हूँ उतने ही कम तेल में मैंने करेले बनाए हैं। अभी आप देखिएगा करेले 50% बन चुके हैं। बस अब इनको क्या करना है, मीडियम फ्लेम पे करके इनको अच्छे से भूनते रहना है, बीच-बीच में अच्छे से चलाते रहना है। और अब आप देखिए सारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। भुनने के बाद में आपको कढ़ाई में बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल और एक्स्ट्रा मसाले नहीं दिख रहे होंगे। जी हाँ, करेले बहुत अच्छे से बन चुके हैं। और ये देखिए हमने जो तेल यूज़ किया था ना, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं हुआ है। करेले इतने बढ़िया बनके तैयार हुए हैं। आप इनका कलर देखिए, इनका टेक्सचर देखिए, कितनी बढ़िया स्टफिंग इसकी रेडी हुई है। और खाने में भी सुपर डिलीशियस टेस्टी बने हैं बहुत ही ज़्यादा। तो जो लोग करेले नहीं खाते हैं, आज की रेसिपी देखने के बाद में करेले खा के आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आप लोगों को बेहद पसंद आएंगे। आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। राधे राधे।